हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हाइपर ओएस का अपडेट Redmi 12 5G और Poco M6 5G के अंदर इंडिया के अंदर यहां पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। और मैं आपको बता देता हूं Redmi 12 5G और Poco M6 5G जो मैंने स्टार्टिंग में बोला, दोनों डिवाइस सेम है, बस कंपनी का फ़र्क है, दोनों में सेम ही अपडेट जाता है। आप वर्जन चेक कर सकते हो, U M W I N X M, यही सेम वर्जन आपको Poco M6 में मिलेगा, यही सेम वर्जन आपको Redmi 12 5G के अंदर देखने को मिलेगा और सेम साइज होगा 4.4 GB का, ये चीज़ देखने को मिल जाती है। और आज हम इस अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाती है। और ये जो अपडेट है मैंने अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल भी कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे डिवाइस के अंदर यहाँ पर इंस्टॉल देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर हम चलते हैं एंड्रॉइड 14 का ये अपडेट हमें देखने को मिलता है कि एंड्रॉइड 14 के साथ आया है। तो आज हम करने वाले इसका कंप्लीट यहाँ पर रिव्यू की क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं इस हाइपर ओएस के अपडेट के अंदर। और जैसे कि आप लोगों को पता होगा ये फ़ोन मेरे पास नहीं था, मैंने अपने टेलीग्राम पर पूछा था लोगों से, उन्होंने बोला कि हाँ इसका वीडियो चाहिए, तो मैं फ़ोन भी खरीद कर लेकर आया और आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो आपका बस एक काम है यार, इस वीडियो को लाइक करना। आपके लिए मैंने इतना किया, वीडियो बना रहा हूँ, फ़ोन खरीद के लेकर आया, तो आपका बस एक काम बनता है, प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर दो, मेरे को भी अच्छा लगेगा। इन फ्यूचर भी काफ़ी सारे फ़ोन्स होंगे जिनका भी मैं कमेंट अपने टेलीग्राम पर पूछूंगा, आप सब ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोग बोलेंगे तो मैं फ़ोन ला के उसका रिव्यू जोर से करूँगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि इस अपडेट में हमें क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर वही आपको हाइपरओएस में पता होगा, टैप एंड होल्ड करके रखोगे लॉक स्क्रीन पे तो आपको नई लेटेस्ट लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। बट ये थोड़ी सी यहाँ पर कम देखने को मिल जाती है, जो काफ़ी सारे ऐसे डिवाइस जो सपोर्ट करते हैं उसमें और भी ज़्यादा कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं, लेकिन इसमें भी ठीक है जो कि दिए काफ़ी बढ़िया है। अब यहाँ पर क्या होगा, ये कस्टमाइजेशन हमको पता, कोई भी आप इस पर टैप करो, इस पर टैप करने के बाद आप ये जो टैक्स वगैरह इसको आप अपडेट इस यानी कि हिसाब से चेंज कर सकते हो, स्टाइल आपको जो भी अच्छा लगता है वो आप यहाँ से चेंज करो। जैसे कि ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, तो मेरे को अच्छा, आप इस पर टैप करके आप इसका कलर वगैरह भी यहाँ पर चेंज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैंने इस पर टैप किया, ये देख सकते हो काफ़ी सारे कलर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जो भी आपको पसंद आ रहा है यहाँ पर टैप करो, आप इसके कलर वगैरह को कम ज़्यादा कर सकते हो। इस पर टैप करोगे तो ये चीज़ है, ये आपकी मर्जी, आपको जो कलर रखना है वो आप यहाँ से रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर हम जाएंगे, इसको हम यहाँ पर करते हैं डन। जैसे कि हमने यहाँ पर डन कर दिया। नीचे वॉलपेपर का ऑप्शन आता है, आप इसके वॉलपेपर भी यहाँ पर चेंज कर सकते हो। फिल्टर में जाके आप इसके वॉलपेपर को ब्लरीनेस भी ला सकते हो, जो कि यार काफ़ी अच्छा देखने में मिलता है। जैसे कि मैंने इसको यहाँ पर अप्लाई कर दिया, देखने में काफ़ी तगड़ा लग रहा है। आप इस पर टैप करके रखोगे, आपने जितने भी कस्टमाइजेशन किए होंगे, जैसे कि मेरा पहले मैंने ये कस्टमाइज कर रखा था, ये मेरे को काफ़ी बढ़िया लगता है तो मैं इसको ही रहने दूंगा, तो मैंने इसको ही रहने दिया। बाकी आपकी मर्जी है, टैप एंड होल्ड करके रखो, जो भी आपको पसंद है वो आप कर सकते हो, नॉर्मल रख सकते हो। वरना आप देख सकते हो ये भी काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिलती है। इसमें भी जाओगे, यहाँ पर भी टैप करोगे तो इसमें अलग ही कस्टमाइजेशन देखने को मिलेगी। ये भी कस्टमाइजेशन है, आप इसके टैक्स को चेंज कर सकते हो, कलर को चेंज कर सकते हो। डन पे क्लिक कर दोगे तो वॉलपेपर और फिल्टर आपको देखने को मिलता है। यहाँ से आप देख सकते हो ये ब्लरीनेस ला सकते हो, यानी कि थोड़ा सा जटरीनेस ला सकते हो, और यहाँ से आप इसको ब्लर कर सकते हो। बाकी आपकी मर्जी, आपको जिस तरह से रखना है उस तरह से रख सकते हो। तो मेरे को तो ये वाला अच्छा लगा, इस वजह से मैंने इसको ये वाला लगाया हुआ है। बाकी आपको जो चेंज करना वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। दूसरी चीज़ की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, इसमें डायनेमिक आइलैंड वाला फीचर देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। ये चीज़ आपको यहाँ पर वर्क करती है। जैसे मैं silent mode D N D mode पर लगाऊंगा तब भी ये चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। देख सकते हो यहाँ पर डी एन डी मोड पर हटाता हूँ तो यहाँ पर ये ब्लैक ब्लैक आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अलग ही नोटिफिकेशन बना दिया पहले ये चीज़ आपको नहीं देखने को मिलती थी, अब ये चीज़ देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आप एक और बार कर लेते हैं, ये देख सकते हो ये जब आप अपने फ़ोन को चार्ज पर लगाओगे तब भी आपको एक अलग एनिमेशन देखने को मिलेगी। ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी ठीक लगी है। अब अगले चेंज की हम बात करें वो आपको देखने को मिलता है कंट्रोल सेंटर। यहाँ पर आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर काफ़ी तगड़ा चेंज हो चुका है, एनिमेशन भी ऐड कर दी कि पहले एनिमेशन देखने को नहीं मिलते थे, लेकिन अब एनिमेशन देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो चुका है, ये भी ठीक है। बट बैकग्राउंड ब्लर नहीं आया, ये चीज़ थोड़ी सी दुख वाली मेरे को देखने को मिलती है। बैकग्राउंड ब्लर भी दे देते तो यार जितने भी Redmi 12 5G वाले यूजर्स है और Poco M6 Pro 5G वाले यूजर्स है सबको खुशी हो जाती थी कि बैकग्राउंड ब्लर आ गया, बट इन्होंने नहीं दिया, कुछ रीजन होंगे इस वजह से, चलो हम उसको छोड़ते हैं। बट यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, देखो इसमें क्या, अगर आप होम स्क्रीन पर हो तब ये एनिमेशन ज़्यादा वर्क नहीं करेगी। आप जैसे कि कोई भी स्क्रीन पर या कोई एप्लीकेशन आपने ओपन कर रखा, मान के चलो सेटिंग ही ओपन कर रखी है, तो अब यहाँ पर आप देना, यहाँ पर मैं जाऊँगा तो एक अलग ही एनिमेशन देखने को मिलती है। ये चीज़ का मेरे को काफ़ी ठीक लगी। और यहाँ पर आप देखो दो चीज़ आपको देखने को मिल जाती है, एक है ब्राइटनेस और एक है यहाँ पर साउंड। तो इसको आप नीचे डाउन करोगे ना, यहाँ पर भी आपको एनिमेशन देखने को मिलती है और ब्राइटनेस में भी यहाँ पर आपको एनिमेशन देखने को मिलती है। तो ये चीज़ काफ़ी ठीक करी गई है। और ये कंट्रोल सेंटर आपको पता है पूरा यहाँ पर ये दोनों चीज़ चेंज हो चुकी है। इस पर टैप एंड होल्ड कर कहूँगा तो कुछ इस तरह से एनिमेशन आती है, ये काफ़ी ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो इस पर भी टैप एंड होल्ड करके रखते हैं तो इस साथ म्यूजिक ओपन हो जाए, बट यहाँ पर नहीं हो रहा। बाकी होम का एडिट पे आप टैप करोगे तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है, आप इसको यहाँ पर एडिट भी कर सकते हो। तो ये चीज़ मेरे को ठीक लगी, पूरा कंट्रोल सेंटर चेंज कर दिया गया है। और नोटिफिकेशन स्टेटस बार में जाओगे तो यहाँ पर मैं आपको चेंज दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर एक चीज़ ऐड कर दी गई, number of notification icon show, यानी कि आपको जब नोटिफिकेशन आए तो वहाँ पर कितने आइकन आपको शो करने चाहिए, एक करना चाहिए या फिर कोई भी नहीं करना चाहिए या फिर तीन। जो मेरे को पहला ऐसा डिवाइस मिला जो कि इसमें ये वाला फीचर है, बाकी किसी और डिवाइस में अभी तक मेरे को देखने को मिला जितने भी हाइपर ओएस के अपडेट आए हैं। तो ये ठीक है, बाकी सब कुछ सेम टू सेम वैसे ही, यहाँ पर कोई और छेड़खानी नहीं की गई है। यहाँ पर ये दो ऑप्शन और ऐड कर दी गई। अगर आप इसको बंद कर दोगे तो यहाँ पर जैसे तो जो भी चीज़ है, यहाँ पर एक ब्लूटूथ है, ब्लूटूथ का नाम आ जाएगा, ये सारी चीज़ें, बट थोड़ा सा ये बड़ा हो जाता है, बट इसको हमें यूज़ नहीं करना। इस पर टैप कर दोगे तो अब आप देख सकते हो नाम नहीं आते, तो ये चीज़ देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है, तो आप इस तरह से भी इसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो ये चीज़ भी मेरे को इसके अंदर ठीक ठाक लगी है। अब कुछ और फीचर की हम बात करें तो सेटिंग में जाओगे, ये फीचर मेरे को लगा नहीं था कि इस फोन के अंदर आएगा। एडिशनल सेटिंग में जाओगे तो यहाँ पर आपको एसेबिलिटीज़ देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप जाओगे हेयरिंग में तो यहाँ पर आप देख सकते हो बीम फॉर नोटिफिकेशन, ये जो ऑप्शन है यार मेरे को नहीं पता था कि यार इस फोन के अंदर भी मिल सका। ये मैंने Poco X6 Pro के अंदर देखा था। ये एक्चुअली में वर्क कैसे करता है, अगर आप इसको ऑन कर दोगे, पहले चीज़ ये ऑन हो गया, जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा आपकी फ्लैश लाइट यहाँ पर चालू रहेगी। देखो प्रीव्यू में दिखा सकता हूँ, देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको फ्लैश लाइट चालू होगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपके फोन में नोटिफिकेशन है। मान के चलो आपका फोन कुछ इस तरह से धरा हुआ तो फ्लैश लाइट तो आपकी दब गई, आपको पता नहीं चला कि फोन पर नोटिफिकेशन आया। तो इसलिए इन्होंने एक और चीज़ ऐड करेगी, स्क्रीन वाला ऑप्शन, यानी स्क्रीन पर भी आपको पता चलेगा कि आपका नोटिफिकेशन आया। पहले तो आपको पता चला था लाइट जल जाती थी, लेकिन ये अलग तरीके का नोटिफिकेशन है, ब्लू लाइट हम कर देते। अब मैं प्रीव्यू पे टैप करता हूँ तो देख सकते हो स्क्रीन पूरी ब्लू हो चुकी है और फ्लैश लाइट भी मेरे यहाँ पर जल रहा है। तो आप मर्जी आपकी फ्लैश लाइट बंद कर दोगे तो स्क्रीन ओनली ब्लू हो जाए, तो इससे आपको अलर्ट मिलेगा, यानी कि आपके डिवाइस पर कोई नोटिफिकेशन आया। तो यार ये चीज़ मेरे को काफ़ी तगड़ी लगी, पहले नहीं थी, ये अभी मेरे को देखने को मिली, तो मैंने सोचा ये आपके साथ शेयर कर दूँ।
दूसरी चीज़, इस फोन के अंदर आपको 5G के साथ VoNr का सपोर्ट देखने को मिल चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको VoNr देखने को मिल रहा होगा। देख सकते हो यहाँ पर जियो का सिम लगाया, VoNr यहाँ पर देखने को मिलता है। अब VoNr एक्चुअल में वर्क क्या करता है, जब भी आप कॉलिंग करोगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर कॉल लगा दिया, पहले क्या होता था ना कि जब आप कॉलिंग पे यानी कि नेट यूज़ कर रहे हो 5G तो आपका 5G हट जाता था, लेकिन अभी आप देख सकते हो मेरे डिवाइस में VoNr है, यहाँ पर 5G भी चल रहा है, VoNr का सपोर्ट है और कॉलिंग भी चल रही है, और मेरे यहाँ पर देख सकते हो 5G से 4G पे स्विच नहीं हो रहा। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया। अब काफ़ी सारे लोग ये बोलेंगे कि हमारे डिवाइस में तो ये चीज़ वर्क नहीं कर रही। तो देखो मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई थी, मैंने उसमें बताया था कि ये चीज़ may be city by city या फिर स्टेट बाय स्टेट यहाँ पर रोल आउट हो रही है। जैसे कि आपको पता होगा पहले 5G कुछ ही स्टेट में थे, दिल्ली हो गया, कोलकाता हो गया, इन सब में सबसे पहले 5G आया था। उसी तरह से VoNr, जैसे कि मैं दिल्ली में रहता हूँ तो VoNr हो सकता है मेरे यहाँ पर स्टेट में सबसे पहले आ गया आ गया हो और इसलिए वर्क कर रहा है। धीरे धीरे आपके डिवाइस में भी आ जाएगा, यानी आपके स्टेट में भी आ जाएगा। मेरे डिवाइस में यहाँ पर वर्क कर रहा है, देख सकते हो अभी भी कॉलिंग चालू है, 5G भी यहाँ पर चल रहा है, VoNr का सपोर्ट है, 5G से 4G पे स्विच नहीं हुआ। तो ये काफ़ी सारे लोगों को डिमांड थी जो कि यार इस अपडेट में हो चुकी है। मैं एक्चुअली बता दूं, इससे पहले एक अपडेट आता उसमें भी ये चीज़ कर दी गई थी, लेकिन वो अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर रहे थे। लेकिन अब ये जो चीज़ है यहाँ पर अच्छी तरीके से वर्क कर रही है, आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। अब इसकी जो ये होम स्क्रीन है यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ क्या क्या चेंजेस हुए हैं। यहाँ पर काफ़ी तगड़े तगड़े चेंजेस हुए हैं। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर विजिट का ऑप्शन। देखो गाइस, अब आप सोच रहे हो कि यहाँ पर कोई भी विजिट हमें देखने को नहीं मिलते, बट मैंने फिर भी यहाँ विजिट लगाए हुए हैं। कोई भी एप्लीकेशन कुछ भी नहीं है करना, सिंपल आपको करना क्या, इधर से लेफ्ट करोगे तो ये आपको विजिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप वोल्ट। सबसे मेन चीज़ यहाँ पर जाना, सेटिंग में जाना, मोर में जाना, यहाँ पर आपको ऐप वोल्ट देखने को मिलेगा। सिंपल ऐप वोल्ट को सेलेक्ट करके रखना। काफ़ी सारे डिवाइस में क्या होता है, ऐप वोल्ट को सेलेक्ट करके रखते हैं, यहीं पर जो ये विजिट आ जाते हैं, बट इस डिवाइस में विजिट ऐसे नहीं आते। इसमें सिंपल यहाँ पर टैप करोगे आपको विजिट वाला सेक्शन देखने को मिल जाएगा। अब होगा क्या कि आपको कोई विजिट चाहिए, मान के चलो कोई सा भी विजिट चाहिए, जैसे कि ये आपको गैलरी वाला विजिट चाहिए, आप इस पर टैप करो, ऐड पे क्लिक करो, ये ऐड हो गया कहाँ पर, ऐप वोल्ट के अंदर। आप सिंपल इस पर टैप एंड होल्ड करके रखोगे, आप इसको यहाँ से लेके जाओ होम स्क्रीन पे। अब आप यहाँ से होम स्क्रीन पे भी इसको पेस्ट कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर पेस्ट किया, देख सकते हो यहाँ पर ये आ चुका है। उसी तरह से मैंने ये भी यहाँ पर ऐड किया था, एक और मैं आपको ऐड करके दिखा देता हूँ, वरना आप बोलोगे ऐसा नहीं होता। इसमें हम टैप कर रहे हैं, टैप करने के बाद यहाँ पर हम चले जाते हैं, मेरे को चाहिए यहाँ पर ये वेदर वाला विजिट, तो यहाँ पर वेदर वाले के नहीं साथ यही वाला विजिट इसके अंदर दिया गया, नहीं तीन चार दिए गए, तो ये वाला विजिट जैसे कि मेरे को चाहिए, ये डाउनलोड हो रहा है तो यहाँ पर हम डाउनलोड पे क्लिक कर देते हैं, वरना हम इसी वाले विजिट को हम कर लेते हैं क्योंकि ये मेरा ऑलरेडी डाउनलोडेड है। इस पर टैप एंड होल्ड करके रखेंगे, इधर जाएंगे, हम इसको कर लेते हैं बैक। अब इसको जहाँ पर भी मेरे को ये चाहिए होगा, जैसे कि मेरे को यहाँ पर चाहिए तो मैंने इसको यहाँ पर लगा दिया। अब देख सकते हो ये मेरे होम स्क्रीन पर भी वर्क कर रहा है। तो इस तरह से ऐप जो विजिट है वो आप ऐप वोल्ट में तो यूज़ कर ही सकते हो, आप यहाँ पर होम स्क्रीन पर भी यूज़ कर सकते हो। ऑफिशियल तरीका तो नहीं दिया गया जो कि यहाँ से विजिट आ जाते हैं, ये चीज़ मेरे को थोड़ी सी अजीब लगी, बट जो विजिट्स है वो एक्चुअल में यूज़ हो रहे हैं, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया लगी। दूसरी चेंजेस की हम यहाँ पर बात करें, सेटिंग में जाके मोर में जाके दो ऑप्शन ऐड कर दिए गए हैं, जैसे कि एक यहाँ पर ये वाला ऑप्शन है जैसे कि कंट्रोल सेंटर है, नन है, अगर हमने कंटेंट सेंटर सर्च कर लिया। और दूसरी चीज़ ये है, तो ये जो चीज़ क्या है कि ऑलरेडी मैंने कुछ दिन पहले एक सिस्टम लॉन्चर का वीडियो बनाया था जो कि मैंने बताया था अपडेट आने वाला, वो चीज़ इस फोन के अंदर आ चुका है। अब क्या कि नीचे मैं स्वाइप डाउन करता हूँ तो देखो गाइस ये चीज़ ओपन होकर आती है। पहले क्या था, आप स्वाइप डाउन करते थे तो ये आता था, लेकिन अब मैं स्वाइप डाउन कर रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से करूँ, इधर से करूँ, कहीं से भी स्वाइप डाउन करता हूँ तो ये चीज़ ओपन होती है। यहीं से आप सर्च भी कर सकते हो, कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हो, क्लियर कैचे कर सकते हो, स्टोरेज को भी आप यहीं से चेकआउट कर सकते हो कितना आपका भरा कितना कम। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया, आप इस चीज़ को बंद भी कर सकते हो। कैसे बंद करना वो मैं बताता हूँ। सेटिंग में जाता है, मोर में जाना है और ये आपको देखने को मिलेगा ये वाला। तो यहाँ पर सिंपल आपको ये सेलेक्ट कर देना। आप देख सकते हो यहाँ पर इधर से करूँगा तो कंट्रोल सेंटर का नोटिफिकेशन आ जाएगा, इधर से करूँगा तो कंट्रोल सेंटर आ जाएगा। अब वो चीज़ नहीं आ रही जो कि सर्च वाली ऑप्शन आ रही थी। अगर वापस चाहिए तो आप यहाँ से जाके सर्च वाले को सेलेक्ट कर सकते हो। दूसरी चीज़ क्या थी, अब देखो यहाँ से स्वाइप अप करता हूँ तो ये चीज़ सर्चिंग वाला यहाँ पर भी आए, तो ये दो चीज़ें ऐड करी गई है। आप इसको भी बंद कर सकते हो। स्वाइप अप वाला अगर आपको चाहिए तो आप कर सकते हो, वरना आपकी मर्जी। यहाँ पर हम जाते हैं, मोर पे आते हैं। यहाँ पर जाने के बाद मैं इसको यहाँ पर बंद कर देता हूँ। मैंने बंद कर दिया, अब स्वाइप अप करूँगा अब कुछ भी नहीं आएगा। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी बढ़िया लगी। इसके अंदर ये दो तीन तीन चीज़ चेंज किए गए जो कि ठीक है। अब यहाँ पर एक और चेंज दिखाता हूँ। यहाँ पर हम जाते हैं एडिट फोल्डर पर जाते हैं तो एडिट फोल्डर का ऑप्शन दिया गया, आप यहाँ से एडिट कर सकते हो। देख सकते हो एडिट फोल्डर का ऑप्शन दिया गया, ये भी ठीक है। बाकी यहाँ पर हम चले जाते हैं मोर में चले जाते हैं तो यहाँ पर और कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं ऐड करी गई है, जैसे कि एनिमेशन वाला ऑप्शन था वो ऐड नहीं किया गया और कुछ ज़्यादा चेंज नहीं, बट ये दो ऑप्शन है अदर वाला सेक्शन ये अलग से ऐड कर दिया। पहले ये चीज़ होम स्क्रीन पर देखने को मिल जाती थी, लेकिन ये अब सेटिंग के अंदर जाके देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिल जाती है, आप यहाँ से स्टेटस कर सकते हो। और एक शो सजेशन वाला ऑप्शन था जहाँ पर काफ़ी सारे एप्लीकेशन आते थे, वो चीज़ यहाँ से कंप्लीटली गायब कर दी गया। तो ये चीज़ भी मेरे को देखने को मिल जाती है। अगली चीज़ की हम बात करें, सेटिंग में जाओगे, एडिशनल सेटिंग में जाओगे, यहाँ पर आपको मिलेगा फ्लोटिंग विंडो। फ्लोटिंग विंडो में काफ़ी तगड़ा चेंज किया गया। एक तो स्मार्ट सजेशन ओपन कर दिया, जो भी कोई एप्लीकेशन होगी वो ऑटोमेटिकली फ्लोटिंग विंडो में ओपन होगी। लेकिन यहाँ पर स्लाइड बार का जो ऑप्शन है ये पहले भी आपको देखने को मिलता था, लेकिन इसको थोड़ा और इनहेंस या फिर कुछ और फीचर्स इसके अंदर ऐड कर दिए गए। जैसे कि मैंने इसको ऑलवेज ऑन कर दिया, ऑलवेज ऑन करने के बाद यहाँ पर मैं इसको होम स्क्रीन पर भी यूज़ कर सकता हूँ या फिर कोई कोई भी एप्लीकेशन ओपन करी वहाँ पर भी यूज़ कर सकता हूँ। देखो ये एप्लीकेशन इस पर टैप एंड होल्ड करके रखूंगा तो ये दो ऑप्शन आते हैं, जैसे कि मैं इसको फुल स्क्रीन या फिर स्प्लिट स्क्रीन में ओपन कर सकता हूँ। जैसे कि मैंने इसको ओपन कर लिया, कोई और एप्लीकेशन ओपन करनी है, ये देख सकते हो दो एप्लीकेशन एक साथ मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। ये चीज़ तो थी, लेकिन अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये कोई एप्लीकेशन जैसे इसमें मैं टैप करता हूँ एक अलग ही एनिमेशन आती है, उस तरह से ये ओपन होता है। ये चीज़ एनिमेशन ऐड करी गई है और एक साथ आप दो एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो, ये भी मेरे को इसके अंदर काफ़ी बढ़िया लगा। देख सकते हो यहाँ पर दो दो एप्लीकेशन एक साथ यूज़ कर रहा हूँ मैं। तीसरी एप्लीकेशन मेरे को यूज़ करनी है, मान के चलो तीसरी एप्लीकेशन कुछ दिख रहा है, ये थीम वाला एप्लीकेशन, थीम वाला एप्लीकेशन बैकग्राउंड में ओपन है, फिर एक एप्लीकेशन ये है, दो तीन तीन एप्लीकेशन में एक साथ चलाता हूँ इस फोन के अंदर। ये चीज़ मेरे को काफ़ी बढ़िया लगी। पहले आप दो एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हो, पहले भी तीन यूज़ कर सकते, नहीं सर पहले दो था जो कि अब यूज़ कर सकते हो, लेकिन अब तीन तीन एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हो। सिंपल यहाँ पर जाओ, एक यहाँ से ओपन कर लिया, दूसरा आपने यहाँ से ओपन कर लिया। बाकी आप इसको यहाँ पर जाओगे तो ये देख सकते हो ये इधर की साइड भाग जाती है, आप इसको उठा के इधर भी रख सकते हो, इधर भी रख सकते हो, वो आपकी मर्जी है, आपको जहाँ धरना है वहाँ पर रख सकते हो। बाकी इस पर हम टैप करते हैं और यहाँ पर हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर देखो एक थ्री डॉट आपको देखने को मिलेगी। जैसे आप इस पर टैप करोगे तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, आप इसको फुल स्क्रीन, स्प्लिट स्क्रीन, ये सारी चीज़ें यहाँ से भी आप एडजस्ट कर सकते हो। तो ये चीज़ भी मेरे को इसके अंदर काफ़ी बढ़िया लगी, मतलब इतनी सारी कस्टमाइजेशन मेरे को उम्मीद ही नहीं थी कि हाइपर ओएस वाले यानी कि ये सारे फीचर्स इतने छोटे डिवाइस में भी दे देंगे, क्योंकि बजट डिवाइस में कभी भी फीचर्स नहीं देते हैं, बट इस बार दे दिए तो ये भी चीज़ मेरे को इसके अंदर ठीक लगी।
अब HyperOS Update आने के बाद ना जो सिस्टम के एप्लीकेशन होते हैं उनका यूआई चेंज है। सबसे ज़्यादा जो यूआई चेंज हुआ है भाई ये देख सकते हो वेदर एप्लीकेशन कंप्लीटली पूरा यूआई है और फ़ोन भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और ये एप्लीकेशन भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चल रहा है। ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। और जैसे कि मैंने बोला सारे एप्लीकेशन यहाँ पर चेंज हुए, देख सकते हो यहाँ पर गैलरी एप्लीकेशन नीचे के साइड ये अब आपको देखने को मिल जाता है, पहले अलग ही देखने को मिल जाता था। कोई भी एप्लीकेशन आप देख लो सिस्टम का, यहाँ पर हम चलते हैं कैलकुलेटर, सॉरी ये आपका कैलकुलेटर है, यहाँ पर जैसे कैलकुलेटर में ये भी यहाँ पर चेंज है। या फिर आप कैलेंडर भी ओपन करोगे कैलेंडर भी आपको चेंज देखने को मिलेगा। टाइमर देख सकते हो ये भी चेंज आपको देखने को मिलता है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग या फिर ये वॉइस रिकॉर्डिंग है ये भी चेंज है। स्कैनर आप देख सकते हो यहाँ पर थोड़े बहुत चेंजेस इसके अंदर भी दिए गए हैं, बट सबसे मेन चीज़ जो है वो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर फाइल मैनेजर इसके अंदर भी यहाँ पर चेंज देखने को मिल जाता है। पूरा कंप्लीटली फाइल मैनेजर यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है। मोर में जाओगे ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर ये भी चेंजेस है। लेकिन यहाँ पर कुछ और चेंजेस की हम बात करें वो सिक्योरिटी एप्लीकेशन में काफ़ी तगड़े चेंजेस हुए हैं। वो क्या है, सबसे पहले हम नीचे जाओगे तो ये सारे की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी पॉपुलर फीचर के नाम से। यहाँ से आप चीज़ को यहाँ पर क्लिक करके यूज़ कर सकते हो, वरना आप देख सकते हो ये आपको नीचे लेके आ जाता है। वरना सिंपल यहाँ से हम इसको कट करते हैं, सिंपल स्वाइप करेंगे तो ये सारी चीज़ें वही आ जाती है जो कि अभी आपको देखने को मिली थी। यहाँ से भी आप ये सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर कंप्लीटली यूआई चेंज है, बट इसके अंदर कुछ ज़्यादा खास चेंज नहीं है। अगला जो चेंज है वो है इसकी बैटरी में जाके, बैटरी में जाओगे बैटरी का आप देख सकते हो पूरा यूआई चेंज है। इस पर टैप करोगे तो यहाँ पर आपको बैटरी और अल्ट्रा सेविंग मोड देखने को मिल जाती है, जो कि पहले अलग तरीके से देखने को मिल जाते हैं, अब अलग तरीके से ये सारी चीज़ें। बट यहाँ पर बैटरी हेल्थ वाला कोई ऑप्शन ऐड नहीं किया गया, सेम टू सेम वही फीचर है, बट थोड़ा सा यूआई चेंज कर दिया गया। तो यहाँ पर सिक्योरिटी एप्लीकेशन और सिस्टम भी एप्लीकेशन का पूरा कंप्लीटली यहाँ पर यूआई चेंज है और कैमरा एप्लीकेशन का भी यूआई यहाँ पर चेंज है। मे भी मेरे को नहीं लगता कि सर ये पहले था, अभी यहाँ पर अपडेट के साथ देख सकते हो कंप्लीटली यहाँ पर ये चेंज देखने को मिलता है। बाकी आप इस पर टैप करोगे तो ये भी यहाँ पर आपको कंप्लीटली यहाँ पर चेंज देखने को मिल जाता है। वीडियो मोड में जाओगे तो वीडियो मोड में यहाँ पर आप देख सकते हो इस पर टैप करके यहाँ पर सिक्सटी एफपीएस तक कोई ऑप्शन है नहीं, थर्टी पे आप बना सकते हो। बाकी यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन अभी यहाँ पर यूआई चेंज देखने को मिल जाता है। तो सिस्टम के जितने भी एप्लीकेशन है उनका यहाँ पर ये यूआई यहाँ पर मेरे को चेंज देखने को मिला है। तो इसके अंदर यही कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी अब मैं थोड़ी बहुत सेटिंग की हम बात कर लेते हैं, सेटिंग में क्या क्या चेंजेस हुए हैं। जैसे कि आप अबाउट फोन में जाओगे तो यहाँ पर आपको HyperOS का लोगो वगैरह चेंज देखने को मिलेगा। ये स्टार्टिंग में बताना चाहिए था बट मैंने बताया नहीं। और यहाँ पर हम जाएंगे तो यहाँ पर अपडेट के ना व्हाट्स न्यू में कुछ ज़्यादा लिखा नहीं है, लिखना चाहिए था बट नहीं लिखा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप जाओगे पहले ओ मी वाई वर्जन लिखा था, लेकिन अब यहाँ पर ओ एस वर्जन लिखा हुआ आ रहा है। बाकी इसमें एंड्रॉइड 14 देखने को मिल जाता है और फरवरी का सिक्योरिटी पैच है। यार ये गाइस ये चीज़ देखो, इसमें फरवरी का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। तो ये कंप्लीटली पेज यहाँ पर चेंज कर दिया। बाकी यहाँ पर हम चले जाएंगे तो कुछ और चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर डिस्प्ले में आप जाओगे तो लाइट मोड डार्क मोड का आपको पहले यूआई अलग देखने को मिलता था, लेकिन अब यहाँ पर जो यूआई है थोड़ा बहुत अलग सा चेंज कर दिया गया। तो ये भी मेरे को यहाँ पर ठीक ठाक लगा, कुछ ज़्यादा वो है नहीं। बाकी नोटिफिकेशन में जैसे कि मैंने बताया वहाँ पर चेंजेस देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर दो चीज़ और चेंज हुए, वो है यहाँ पर वॉलपेपर वाला सेक्शन। तो क्या जैसे हम वॉलपेपर पर टैप कर देते तो पहले क्या था वॉलपेपर वाला थीम एप्लीकेशन में पहुंचा देता था, लेकिन अब ये पहुंचाता नहीं है।
सिंपल जैसे आप लॉक स्क्रीन को यहाँ पर सेट कर सकते हो, जो कि आपको नया फीचर देखने मिला है, फॉन्ट और यहाँ पर आइकन साइज ये सब कर सकते हो और ये सारे आपको वॉलपेपर्स देखने मिलते हैं। और जैसे कि हम यहाँ पर टैप करते हैं मोर पे तो ये सारे वॉलपेपर्स हैं जो कि हाइपर ओएस में देखने मिल जाते हैं। ये सारे वॉलपेपर्स आप देख सकते हो, ये सारे के सारे हाइपर ओएस के साथ आए हैं जो कि ठीक ठाक है। तो ये चीज़ भाई को ठीक लगी। बाकी थीम पे जाओगे तो थीम का एप्लीकेशन ही ओपन होगा, यहाँ से आप जाके चेकआउट कर सकते हो। तो ये कुछ फीचर्स देखने मिल जाती है Redmi 12 5G और Poco M6 5G के अंदर। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है, कोई फीचर आपको जानना कि ये वाला फीचर मिलता नहीं मिलता, तो आप मेरे को कमेंट्स करके बोल सकते हो, मैं वो चीज़ ट्राई कर लूँगा। बाकी अगर आपको ये अपडेट नहीं मिला तो इसका डाउनलोड लिंक मैं Telegram Channel पे दे दूंगा। सिंपल जाओ डाउनलोड करो और यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर तीन चार बार इस वाले इस वाले बटन पे तीन चार बार टैप करना, आपका एडिशनल फीचर ऑन हो जाएंगे। चूज पैकेट अपडेट में जाके आप अपडेट को यहाँ पर इंस्टॉल भी कर सकते हो। मैंने भी कुछ इसी तरह से किया था क्योंकि मेरे को अपडेट तो मिल गया था, देख सकते हो यहाँ पर मेरे को अपडेट ऑलरेडी मिल गया था, बट मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ था, तो भाई मेरे को दोबारा डाटा वेस्ट नहीं करना था, मैंने इसी तरह से अपडेट कर लिया। तो यही था यार आज की इस वीडियो में। वीडियो पसंद है वीडियो को बस एक लाइक कर देना, चैनल में नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।